नमस्कार, मैं हूं परवेश और आप देख रहे हैं द भारत खबर। शुरुआत करते हैं आज की दिल्ली की 10 बड़ी खबरों की, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी अपील भी है। अगर आपने अभी तक द भारत खबर चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो अभी SUBSCRIBE कर लीजिए और नोटिफिकेशन का जो बेल आइकन है वो भी दबा लीजिए।
दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम मनीष Sisodia की मुश्किलें कम नहीं हो रही। ईडी की टीम मनीष Sisodia से तिहाड़ जेल में दूसरे राउंड की पूछताछ कर रही है। ईडी इस मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के एंगल से जांच पड़ताल कर रही है। इससे पहले ईडी ने मंगलवार को भी मनीष Sisodia से करीब छह घंटे पूछताछ की थी। बताया जा रहा है कि ईडी ने इस दौरान Sisodia से आबकारी नीति से जुड़े सवालों के अलावा इस मामले में घेरे में आए अन्य आरोपियों से उनके संबंधों को लेकर अहम पूछताछ की थी। बताया जा रहा है कि Sisodia से पूछताछ के लिए ईडी के पास तीन दिनों तक पूछताछ करने की अनुमति है। ऐसी उम्मीद है कि Sisodia से उनके पास मौजूद सेलफोन को कथित रूप से बदलने और नष्ट करने और दिल्ली के आबकारी मंत्री के रूप में लिए गए नीतिगत फैसलों और उनके कार्यान्वयन के समय के बारे में प्रवर्तन निदेशालय गहनता से पूछताछ करना चाहता है। ऐसे में ईडी Sisodia को गिरफ्तार कर लेती है तो उनकी मुश्किलें और बढ़ सकती हैं। दिल्ली में आम आदमी पार्टी के दो नेताओं सौरभ भारद्वाज और आतिशी मरलेना दिल्ली सरकार में मंत्री बन सकते हैं। ऐसी उम्मीद है कि दोनों नेता जल्द ही मंत्री पद की शपथ लेंगे। उपराज्यपाल वीके सक्सेना इन दो मंत्रियों को शपथ दिलवाएंगे। मनीष Sisodia और सत्येंद्र जैन के इस्तीफे के बाद केजरीवाल कैबिनेट में दो मंत्रियों की जगह खाली हो गई थी। इसके बाद अरविंद केजरीवाल ने सौरभ भारद्वाज और आतिशी को कैबिनेट में शामिल किए जाने का फैसला किया था। आम आदमी पार्टी और केजरीवाल के खिलाफ विपक्षी पार्टियां काफी हमलावर बनी हुई है। आम आदमी पार्टी के पुराने साथी और वर्तमान में बीजेपी के नेता कपिल मिश्रा ने एक वीडियो ट्वीट किया है, जिसमें उन्होंने जमकर केजरीवाल पर निशाना साधा है। वीडियो में उन्होंने कहा है कि केजरीवाल की हालत चोरी के बाद पकड़े गए डरे व्यक्ति जैसी हो गई है। वो बिल्कुल ही हताश और घबराए हुए नजर आ रहे हैं, इसलिए वो अपने भ्रष्टाचारी मंत्रियों को किसी भी तरह से छुड़ाने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। कपिल मिश्रा ने कहा कि भ्रष्टाचारियों को छुड़ाने के लिए केजरीवाल हर तरह के हथकंडे अपना रहे हैं, फिर चाहे वो नियमों को ताक पर रखकर सरकारी पैसों का दुरुपयोग कर बड़े-बड़े होर्डिंग्स लगाना हो या उनके पक्ष में प्रचार करना हो या फिर सरकारी पैसे को खर्च कर उनकी जमानत के लिए वकीलों को लगाना हो। इसके अलावा वो छोटे-छोटे मासूम बच्चों का भी सहारा ले रहे हैं, जिससे बड़े घोटालों को अंजाम देने वाले उनके भ्रष्टाचारी साथियों को रिहाई मिल सके। मिश्रा ने आगे कहा कि और तो और वो नेशनल चैनल पर आकर 10 मिनट तक राष्ट्र के नाम संदेश में Sisodia की रिहाई की गुहार लगाते हैं, जबकि उनके पूरे वक्तव्य में वो शराब घोटाले पर एक शब्द भी नहीं बोल पाए। कपिल मिश्रा ने कहा कि सीएम केजरीवाल को जवाब देना होगा कि कैसे घोटाला हुआ, किसने पैसे खाए और किसने घोटाला किया। उन्होंने कहा कि केजरीवाल और उनके नेताओं को अब भी संभल जाने की जरूरत है और दिल्ली और दिल्ली के लोगों के विकास के ऊपर ध्यान देने की जरूरत है। हो सकता है कि इससे उनके पाप कुछ कम हो जाएं, लेकिन केजरीवाल ऐसा कुछ करते नहीं दिख रहे हैं। केजरीवाल को इन भ्रष्टाचारों की जड़ बताते हुए उन्होंने कहा कि जिस तरह से 9 महीने से सत्येंद्र जैन और अब मनीष Sisodia जेल में बंद हैं, आने वाले दिनों में उनके साथी और आका अरविंद केजरीवाल भी जेल जाएंगे और ये होकर रहेगा।
दक्षिण दिल्ली में कच्ची कॉलोनियों और गांवों में बिजली के नए कनेक्शन नहीं मिलने से हजारों लोग परेशान हैं। दरअसल एमसीडी की तोड़फोड़ की कार्रवाई के बाद बिल्डिंग बुक करने की वजह से पिछले कई सालों से नए मीटर मिलने में अड़चन आ रही है। इन कॉलोनियों और गांवों में रहने वाले लोगों का आरोप है कि नया मीटर लगवाना है तो सत्तर हजार रुपए रिश्वत का रेट चल रहा है। इस मामले में केजरीवाल सरकार, केंद्र सरकार और एमसीडी मेयर लोगों की समस्या का कोई हल निकालने में पूरी तरह से विफल साबित हो रही है। दिल्ली के ग्रामीण और कच्ची कॉलोनियों में रहने वाले लोगों ने केजरीवाल और केंद्र सरकार से मामले का जल्द से जल्द हल निकालने की गुहार लगाई है ताकि लोगों को बिजली के नए मीटर मिल सकें। दिल्ली में देश का सबसे महंगा पानी का कनेक्शन मिलता है। 200 मीटर से ऊपर के प्लॉट में बने फ्लैट मालिकों को पानी का एक कनेक्शन लेने के लिए एक लाख से ज्यादा की रकम चुकानी होती है। एमसीडी चुनाव से पहले आप विधायकों ने जनता से फीस कम करवाने का वादा किया था, लेकिन लगता है कि मेयर बनने के बाद केजरीवाल सरकार अपना ये वादा भूल गई है। रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन के सदस्यों ने कहा है कि केजरीवाल सरकार का जल बोर्ड 200 मीटर से ऊपर के प्लॉट में बने फ्लैट मालिकों को लूटने का काम कर रही है। फ्लैट मालिकों से पानी के कनेक्शन की मोटी फीस वसूल कर केजरीवाल सरकार वोट बैंक की पॉलिटिक्स कर रही है। आरडब्ल्यूए का कहना है कि केजरीवाल सरकार की मुफ्त पानी की योजना का फायदा ज्यादातर दिल्ली के कैंप इलाकों में रहने वाले लोगों को मिल रहा है। केजरीवाल सरकार बड़ी चालाकी से एक तबके पर टैक्स का बोझ बढ़ाकर अपने वोट बैंक को रिझा रही है। दिल्ली के एपीजे स्कूल पर फुटपाथ पर भारी अतिक्रमण से जनता परेशान है। जगदम्बा कैंप और डीडीए हॉर्टिकल्चर दफ्तर के बाहर रेहड़ी पटरी वालों ने फुटपाथ पर अतिक्रमण कर पक्की दुकानें खोल ली हैं। सड़क पर मांस मछली की खुले में हो रही बिक्री से राहगीर फुटपाथ पर मुंह पर कपड़ा लगाकर निकलने को मजबूर हैं। इसके अलावा सड़क किनारे मलबा और मिट्टी की वजह से हर वक्त यहाँ धूल उड़ती रहती है। त्रिवेणी कॉम्प्लेक्स में भी जगह जगह फुटपाथ पर पान और चाय के खोखे खोल दिए गए हैं। स्थानीय आरडब्ल्यूए ने एमसीडी और दिल्ली पुलिस पर अतिक्रमण करने वालों को श्रेय देने का आरोप लगाया है और एमसीडी से फुटपाथों को पैदल चलने वालों के लिए खाली करवाने की अपील की है। राजधानी दिल्ली में होली के दिन दिल दहला देने वाली घटना घटी है, जहां मलाई मंदिर इलाके में तेज रफ्तार Thar ने कई लोगों को कुचल दिया। इस हादसे में दो लोगों की मौत हो गई, जबकि बच्चों सहित आठ लोग घायल हो गए। पुलिस ने बताया कि मुन्ना और समीर के रूप में पहचाने गए दो घायलों ने अस्पताल में इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। प्रारंभिक जांच के मुताबिक Thar चालक तेज गति से गाड़ी चला रहा था और उसने अपना नियंत्रण खो दिया। पुलिस ने बताया कि Thar ने दो अन्य गाड़ियों को भी टक्कर मार दी। मामले को लेकर दिल्ली पुलिस ने कहा है कि जांच जारी है। इस घटना में घायल लोगों का इलाज एम्स में चल रहा है। पुलिस के मुताबिक सभी घायल शिवा कैंप, वसंत विहार और एकता विहार आरके पुरम के रहने वाले हैं। दिल्ली पुलिस ने कहा कि दुर्घटना में एक Thar, दो चार पहिया वाहन और तीन वेंडर स्टॉल क्षतिग्रस्त हो गए। पुलिस ने आगे कहा कि बुधवार को शाम साढ़े सात बजे दिल्ली के वसंत विहार पुलिस स्टेशन में घटना के बारे में एक पीसीआर कॉल प्राप्त हुई थी। पुलिस के मुताबिक इस मामले में भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चार ए के तहत मामला दर्ज किया जा रहा है।
दिल्ली के मुंडका में होली के दिन बड़ी वारदात हो गई। यहाँ दो गुटों में झगड़ा हो गया। इसके बाद मामला इतना बढ़ गया कि चाकूबाजी शुरू हो गई। इस दौरान बीच बचाव करने आए लोगों पर भी चाकू से हमला किया गया। जानकारी के मुताबिक इस हमले में दो लोगों की मौत हो गई, जबकि करीब पांच लोग जख्मी हो गए। पूछताछ में पता चला कि मकान में रहने वाले सोनू का बगल की गली नंबर चौदह में रहने वाले उसके परिचित अभिषेक से किसी बात पर विवाद हो गया था। इसके बाद अभिषेक और उसके दोस्तों ने सोनू के साथ मारपीट शुरू कर दी। वहां मौजूद लोगों ने जब बीच बचाव करने की कोशिश की तो उन्होंने उन पर चाकू से हमला कर दिया। इसके बाद उन्होंने अभिषेक को बुरी तरह पीटने के बाद चाकू से कई वार कर बुरी तरह जख्मी कर दिया। डीसीपी ने बताया कि इस हमले में कुल सात लोग जख्मी हो गए, जिन्हें आनन फानन में नजदीकी अस्पताल में ले जाया गया। यहां डॉक्टरों ने सोनू और नवीन को मृत घोषित कर दिया। वहां अभिषेक और एक अन्य गंभीर रूप से घायल हो गए। इन्हें सफदरजंग अस्पताल रेफर कर दिया गया। इसके अलावा तीन अन्य जख्मी की हालत स्थिर है, हालांकि इनका भी इलाज जारी है। जानकारी में पता चला है कि सभी लोग मुंडका इलाके में एक नमकीन की फैक्ट्री में मजदूरी करते रहे हैं। अभी हमले की वजह नहीं पता चल पाई है। दिल्ली के विजय पार्क इलाके में पांच मंजिला मकान भरभरा कर गिरकर रोड की तरफ ढह गया। इस हादसे में किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। वहीं हादसे की सूचना मिलते ही पुलिस और दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंच गई। घटनास्थल के आसपास के रास्ते को ब्लॉक कर दिया गया। वहां से वाहनों की आवाजाही को भी रोक दिया गया। फिलहाल मलबे को हटाने का काम पूरा कर लिया गया है। एक स्थानीय युवक ने अपने फोन से इस बिल्डिंग की गिरते वक्त वीडियो बनाई थी। मकान गिरने का ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वीडियो में पांच मंजिला घर महज चार सेकंड में जमींदोज हो जाता है। घर के गिरते ही मौके पर मौजूद लोग खुद को बचाने के लिए इधर उधर भागते लगते हैं। इस हादसे में आसपास के घर, दुकान या कुछ वाहन भी चपेट में आ गए। हालांकि इस हादसे से होने वाले नुकसान को लेकर अभी तक किसी ने आधिकारिक बयान नहीं जारी किया है। मशहूर अभिनेता satish kaushik के दिल्ली में निधन से बॉलीवुड में शोक की लहर है। satish kaushik अपने दोस्तों के कहने पर होली मनाने के लिए दिल्ली आए थे। देर रात उन्होंने तबीयत खराब होने की शिकायत की थी, जिसके बाद उन्हें फोर्टिस अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टर्स ने डेथ ऑन अराइवल डिक्लेयर कर दिया। फिर उनकी बॉडी को दीनदयाल अस्पताल ले जाया गया। satish kaushik किसी से मिलने के लिए गुड़गांव में एक फार्म हाउस गए हुए थे। फार्म हाउस से लौटते वक्त कार में satish kaushik को हार्ट अटैक आया, जिसके बाद उन्हें गुड़गांव के फोर्टिस अस्पताल ले जाया गया था। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अभिनेता satish kaushik के निधन पर शोक जताते हुए उनके परिजनों से संवेदना जताई है। शाह ने कहा कि भारतीय सिनेमा में उनके योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकेगा। satish kaushik का जन्म तेरह अप्रैल उन्नीस सौ छप्पन को हरियाणा के महेंद्रगढ़ में हुआ था। दिल्ली से उनका गहरा लगाव था। उन्होंने काफी समय दिल्ली में बिताया और साल उन्नीस सौ बहत्तर में दिल्ली के किरोड़ीमल कॉलेज से ग्रेजुएशन करने के बाद नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा और फिल्म एंड टेलीविजन इंस्टीट्यूट में एक्टिंग के गुर सीखे। उनके परिवार की बात करें तो साल उन्नीस सौ पिचासी में उन्होंने शशि कौशिक संग शादी की थी और उनके दो बच्चे थे। उनका बेटा शानू कौशिक उन्नीस सौ छियानवे में सिर्फ दो साल की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह गया था। इसके बाद दो हज़ार बारह में सरोगेसी के जरिए उनकी बेटी वंशिका उनकी जिंदगी में आई थी।
आप देख रहे थे दिल्ली की 10 बड़ी खबरें। अगर आपको हमारी ये खबरें पसंद आई तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और इसे अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर कीजिए। नमस्कार।